उसने खुद को आईने में देखा, खूबसूरत आंखों में स्याह काजल, लबों पे गहरी सुर्ख लिपस्टिक, कानों में झूलते सफ़ेद मोतियों से भारी झुमके, स्याह घने बालों की चोटी। वो खुद को देखकर सुर्ख पड़ गई कि अगर आरिफ देखे तो। ये मैं पागल हो गई हूँ, अल्लाह अल्लाह। वो बदहवासी बौखलाई टिशू उठाकर जल्दी से उस सबको मिटाना चाहती थी, पर उसके लबों की तरफ बढ़ता हुआ हाथ एकदम ही किसी ने झटके से थाम लिया और दूसरे ही लम्हे यूँ खींचा कि वह लहराती उसके चौड़े सीने का हिस्सा बन गई।
कुछ ज़्यादा नहीं सोच लिया जाने आरिफ।
पीछे उसकी कमर पर उसकी दोनों कलाइयाँ बांधते हुए उससे मुस्कुरा कर पूछा, पर सिम्मी तो सुन पड़ गई थी अपने लब उसकी गर्दन पर महसूस करते। ये क्या हो गया? संभल कर उससे मचलते सर उठाकर उसकी गर्दन को देखा, जहाँ सुर्ख रंग के दो लब बने हुए थे।
बहुत कुछ हो गया, सिर्फ आप ही नहीं समझ रही।
मिरर में उसके सरापे को देखता अपनी गर्दन पर बने उसके लब देखते मायने हेजी से मुस्कुराया।
कसमें इन्हें महसूस करके दिल में गुदगुदी हो रही है।
वो हंसा। सिम्मी ने हैरत से उसके चेहरे को देखा। पागल हो गए हो तुम, मिटाओ इससे, पागल शख्स कहेंगे। कलाइयाँ छुड़वाकर वो हाथ बढ़ाकर मचलती हुई टिशू उठाने लगी। आरिफ ने उसकी कोशिश को नाकाम करते हुए उसे टेबल से दूर कर दिया। या अल्लाह मुझे सब्र दे। घूमते दिमाग से उससे अपना सर पकड़ा।
या अल्लाह आज मुझे सब्र अता फरमा, वरना आज इस बच्चे से बहुत कुछ हो जाएगा और आपकी मासूम बंदी कुछ नहीं समझती।
उसकी कलाइयों में सुर्ख चूड़ियाँ देखता सबसे आगे मीच गया। खुद को बच्चे कहकर बच्चों की तौहीन मत करो। उसकी बातों से सुर्ख पड़ती उसके आसार में फड़फड़ाती हुई बोली,
हैं हाँ सच तो आपको यकीन हो गया मैं बच्चा नहीं।
आरिफ ने हैरत खुशी से आंखें सुकेड़ कर उसकी आंखों में देखा। सिमी बौखला गई। उसकी नज़रों की सोम मायनी समझती आंखें ही मीच गई और उसकी इस अदा पे वो कहकहा लगा उठा। आरिफ मिटाओ इससे वरना अच्छा नहीं होगा। वो गुस्से से चीखी।
क्या अच्छा करेंगी?
उसके नीचे लब के किनारे पे उंगली फेर दी। वो उसके काजल से घायल होती आंखों में डूबना चाहता था और वो ऐसा मौका देखा रही थी उसे। मार दूंगी सच्ची। अपने कान पे उंगली का लम्स पाते वो सर झटकती कसमसाई।
मार तो दिया है, और कितना मारेंगी आप? रूह पर तो कब्जा कर लिया है, रहा जिस्म तो वो अपने हाथों से ख़त्म कर दे।
वो गंभीर भारी आवाज़ में कहता हूँ, पीछे बेल्ट में लगी पिस्टल निकाल कर उसके हाथों में थमाते वापस बाजू उसकी कमर में बांध लिया। वो बेजान वजूद से अपने हाथों में पिस्टल को देख रही थी जो अचानक ही पलकें झपके बगैर उसे थमा दी गई थी और अब वो सर्द पड़ती रंगत से उसे देख रही थी। वो क्यों भूल गई कि वो कितना सरफिरा और गुंडा ही है एक। छोड़ो मुझे, सर्द आवाज़ में कहती हलक तर करते उससे पिस्टल दूर फेंकी और कसमसा कर निकलने के लिए मछली।
आरिफ ने उसके तासुरात जांचते हुए पिस्टल को देखा।
मतलब मारना नहीं चाहती मुझे। हम्म।
वो दिलकशी से मुस्कुराता उसे जहर से भी ज़्यादा कड़वा लगा।
तो अब आपके ये लब जो मेरी गर्दन पे खुशी से मिलन की चाह में पड़े हैं, उन्हें मैं मिटा दूँ?
वो उसे टेबल से लगाता चेहरे को देखने लगा। तुम मिटा। उसके लफ्ज़ों के मुकम्मल होने से पहले ही आरिफ ने उसके लबों पर उंगली रख दी।
प्रॉब्लम क्या है आपकी सिम्मी जी? कभी मुझसे, कभी मेरी नज़रों से, कभी मेरी कुर्बत से, कभी हमारे रिश्ते से, कभी हमारी उम्र से, कभी मेरी तारीफ़ से, और अब अपने लम्स से भी। इसे मिटाना चाहती हैं ना? बता दूँ, ये तो नहीं मिटेगा, अलबत्ता इसकी जगह मैं हिसाब बराबर कर देता हूँ।
उसने कहते अचानक झुककर समय की गर्दन पर अपने दुखते लब रख दिए कि वो इस अचानक अवतार पर उछलकर उसके शानों को सख्ती से मुट्ठियों में भींच गई।
हिसाब हुआ बराबर?
वो उसके झुमके को लब से छूता उसके कान पर लब रखे बोला। समिया ने बिगड़ते तनफ़ुस के साथ ही अपने लब उसकी शर्ट पर रख दिए और मजबूती से उसको थाम लिया।
अब ऐसा करेंगी तो हम यहाँ से हिल भी नहीं सकेंगे, बल्कि सुबह रोती मुझे कोसती हुई मिलेगी।
उसके अल्फाज से या बेबाकी की हद वो होश में आती उसे गुस्से से पीछे धकेल कर पलट गई। वो गहरे सांस भरती टेबल की सतह को थाम गई।
मैं बाहर इंतज़ार कर रहा हूँ, आ जाए। वैसे वो खाना मैंने मुलाजमा को दे दिया क्योंकि मुझे एहसास हुआ था कि आज आपने नहीं बनाया खाना, सो मेरे किसी काम का नहीं था। अब किसी अच्छे रेस्टोरेंट में खाना खाते हैं।
उसके पीछे आते उसके हाथों को अपने हाथों में लेकर आईने में उसकी झुकी पलकें, भींचे लब, सुर्ख चेहरा देखते कंधे पे थोड़ी टिका कर खुद में भींचते हंसा।
दिल ही नहीं कर रहा आपको दो मिनट के लिए छोड़ूं। कितनी वो हैं।
वो कान में बोलता दूर हुआ। सिमी ने आंखें फैलाकर देखा। क्या वो? वो हैरत से बोली, जिस पर बाहर को निकलते दहलीज पर खड़े आरिफ ने रुककर मुस्कुराते उसे देखा।
वो मीन्स वो, समझा करो मेरी अलजानम।
वो हंसकर आंख दबाता वहां से निकला। सिम्मी गुस्से से मुट्ठियां भींच कर गहरे सांस भरती रह गई कि शुगर बच गई। उससे पलटकर उस पिस्टल को देखना चाहा ताकि उठाकर बाहर फेंक सके, पर वहाँ खाली साफ कालीन देखकर लब भींच गई। पता नहीं क्या करता है पिस्टल अपने पास रखकर, एक बार शहजादा आ जाए इसकी तो खैर नहीं। वो गुस्से से बड़बड़ाती हुई सैंडल्स पहनकर दुपट्टा उठाती शानों पर फैलाकर सर पर उड़ा और जाते हुए एक बार आईने के सामने आई और उसका the our आईने में अपना सरापा देखती झींप गई। अल्लाह इस बंदी को अकल दे, दुल्हन का रूप दे दिया है। मुठ्ठियाँ भींच कर वो कुछ देर सोचती टिशू उठाकर अपने लब आंखें साफ किए वहाँ से निकली और पहली बार यूं उस सरफिरे इंसान के साथ घर से बाहर निकलते उसके हाथ पाँव ठंडे पड़ रहे थे, पर उसका साथ भी था जो उसकी हिफाजत कर सकता था। भाई जितना नहीं तो फिर भी उससे उम्मीद थी कि वो उसके लिए जान की बाजी लगा सकता था।
वो पहले किचन में गई, पर वहाँ लाइट ऑफ और सब कुछ साफ़ सुथरा देखकर हैरान हो गई। टेबल पर आई तो वो भी क्लीन थी। ये इंसान मेरी समझ से बाहर है। जब ये सब कुछ खुद कर सकते हैं तो इन्हें बीवियों की ज़रूरत क्यों पड़ रही है? गुस्से से बड़बड़ाती वो पाँव पटक कर पोर्च में आई, जहाँ वो उसके लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोले पहले से खड़ा था। सिमी ने चौंक कर देखा, ब्लैक लॉन्ग कोट पहने ब्लैक शूज़ में गाड़ी से टेक लगाए, कान में लगी ब्लूटूथ पे किसी को हुक्म सुना रहा था। वो एक लंबा चौड़ा तवाना मर्द था, जिसे अब बच्चा कहते उसे खुद शर्म आ जाए, पर हकीकत तो यही थी ना कि वो उससे छोटा था। हाँ, ये अलग बात थी कि वो दिखने में उससे बड़ा लगता था, पर हकीकत तो कोई नहीं झुटला सकता था कि वो उससे काफ़ी बड़ी है। अगर होती चार पाँच साल तो कॉम्प्रोमाइज़ कर लेती, पर यहाँ कई साल की बात थी जिन्हें नज़रअंदाज करना आसान नहीं था उसके लिए। पर उस पागल को कौन समझाए।
हम्म, जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा करो। रोड ब्लॉक करवा दो। मैं नहीं चाहता उसे ज़रा सी परेशानी हो।
वो हुक्म देता कान से ब्लूटूथ निकाल गया और उसकी आसानी के लिए जहाँ से उसे गुजारना था वहाँ से सारे रोड सुनसान करवा दिए थे कि उस पर किसी की नज़र न पड़े। आखिरकार वो अपने ज़िम्मे पे सईर आलम की लाडली शहज़ादी बहन को उसके महल से निकाल कर ले जा रहा था। ऐसे ही तो नहीं लेकर जाता कि उस पर सबकी नज़र आए।
आइए मादाम, आपका गुलाम आपके इंतज़ार में था।
उसके शानों पर अपनी शॉल लपेटते हुए उसे मोहब्बत से माथे पर बोसा दिया। सिमी बौखलाकर आसपास देखने लगी, पर वहाँ किसी को ना पाकर उससे पीछे ढकेल गई, पर वो उससे हिलने से रहा। किचन के काम तुमने किए हैं? वो घूर कर बोली। अरे पहले चौंका, फिर आंखें सुकड़ गया।
कर दी ना बीवियों वाली बात। कहाँ अनारकली और कहाँ बेगम मुमताज़।
वो उससे बैठने का इशारा देने लगा, पर वो तो मुमताज़ बेगम पे शौक थी। तुमने वो भी बोला था और अब मुमताज़ बेगम किसे बोल रहे हो? दिमाग से आ रही इंसान। उसके बाद पर आरिफ ने आंखें घुमाई।
अल्लाह अल्लाह, कसमें एकदम घरेलू बेगम लग रही हैं, जिसकी शान में मासूम शोहर से गुस्ताखी हो जाए और वो अर्तुग़रुल की बहन बन जाए। आप तो अल्हारी की अलहसीना है।
उसे वहीं बुत बना देखकर मजबूरन उसने अपना बाजू उसे कमर में डाला और आगे करते अंदर बिठाया। मुझे पीछे बैठना है, वो गुस्से से बोली।
नहीं, आगे बैठें और मौसम को एंजॉय करें ताकि मैं भी आपको जी भर के देख सकूं।
वो कहता ड्राइविंग सीट पर आया और सिम्मी को वो काफ़ी खूबसूरत लग रहा था लॉन्ग ब्लैक कोट में, पर वो इतनी बेबाक नहीं थी जो उससे कह दे, बल्कि मुंह फुलाए बैठी थी। और ये उसकी अफी ज़्यादा देर तक नहीं टिक सकी जब गाड़ी गेट से बाहर निकली और आहिस्ता से गाड़ी की छत गायब हो गई। ये ये वो घबराई। आरिफ मुस्कुरा दिया, पर जब सिम्मी की नज़र टिप टिप छोटी सी बूंदों को बरसाते आसमान के चमकते सितारों पर गई, वो मबहूत सी रह गई।
और वहीं गाड़ी को ऑटोमेटिक पर डालते आरिफ मबूत सा उसे देखता स्टीयरिंग भी संभाले हुए था। ये इतना खूबसूरत क्यों है मौसम आरी? क्या आलम आ रहा है? इससे वो अपनी रहमत बरसा कर मुझे खुश कर रहा है। उसकी उंगलियों को अपनी उंगलियों से उलझते महसूस करके वो बोली,
यही समझ ले जानू लारी।
उसके अलारी पर सिम्मी ने चौंक कर देखा और उसके सीरियस तासुरात देखती वो खिलखिला उठी। तुमसे ये जाली अरबी की आदत कब जाएगी? वो खिलखिलाहट के दरमियान बोली। आरिफ बेखुद सा उसके सफ़ेद मोतियों जैसे दांत बेबस करते लबों को देखता सर हिला गया।
जब आप मुझ में समा जाएंगी।
वो बड़बड़ाया जो सिम्मी ने नहीं सुना, क्योंकि उसकी सारी तवज्जो सुनसान भागती सड़क, हवाओं के सर झोंकों, स्याह आसमान पर थी। ये काफ़ी खूबसूरत है माशाअल्लाह। सर्दी से वो अपने गिर्द शॉल ओढ़कर उसे देखती मुस्कुराई।
पहले खाना खाने चलते हैं, फिर कहीं दूर।
वो वीरान सड़क पर गाड़ी भगाता हुआ उसके हाथों को लबों से लगाकर बोला, बाहर आ जाओ। वो हाथ छुड़वा कर उसकी पहुंच से दूर हुई। आरिफ सर को हम देता मोहब्बत पाश नज़रों से देखकर सामने देखने लगा। कुछ ही दूर उसने एक रेस्टोरेंट बुक करवाया था, सिर्फ उसकी सिम्मी के लिए। उन घंटों का रेस्टोरेंट ओनर को चेक दिया था। यहाँ इतना सन्नाटा क्यों है आरी? लोग क्यों नहीं? अभी तो इतनी रात नहीं हुई। वो सड़क दुकान बंद देखकर हैरत से बोली,
क्योंकि
वो उलझा अब उससे क्या जवाब देता कि उसके इश्क ने उसकी दीवानगी में लॉकडाउन करवाया है शहर में। क्योंकि सिम्मी ने हैरत से उसे देखा।
क्योंकि सर्दी ज़्यादा है।
उसे दांतों की नुमाइश करवाते कहा, ये तो कोई बात नहीं हुई, इतनी सर्दी नहीं, हम तो चल रहे हैं बगैर छत वाली गाड़ी में। वो मुंह बनाकर बोली। अरे भोकला गया कि वो कैसे भूल गया कि पास बैठी साहिर की बहन है।
हम्म, मैं भी उनसे बोला था कि क्यों बंद है ये शहर हमारा। कराची तो दिन रात को और रात को दिन करने वाला शहर है।
उसने सर हिलाते कहा। सिम्मी ने उसके डायलॉग पर घूरा। कब बोला तुमने और किससे? उसकी घूरी पे वो खससे आ गया।
आने से पहले।
उसे बेचारगी से नज़रें यहाँ वहाँ घुमाते कहा। उससे मालूम पड़ गया था बीवी से झूठ कितना महंगा पड़ सकता है, और बीवी भी कोई आम ना हो, किसी डॉन की बहन हो तो उस बंदे का अल्लाह ही खैर करे। क्या आने से पहले तुम्हें मालूम पड़ गया था मैं ये सवाल करने वाली हूँ? क्योंकि इतनी देर तो तुमने नोट नहीं किया, ये तो मैंने तुमसे कहा, तब से भुखला रहे हो आरी।
अल्लाह अल्लाह लड़की, मैं नोट कर गया था पर
पर उसका जुमला छोड़ने पर सिमी ने मुस्कुराते पूछा, क्योंकि उससे जो शक हो रहा था वो उसकी मेसी शक्ल देखकर हकीकत मालूम हो रही थी।
तुम्हारी संगत में होश ही नहीं आ रहा था।
वो बात को घुमाने के लिए उसके हाथ की पुश्त पर लब रख कर उसकी आंखों में झांकने लगा।
सिमी बौखला कर हाथ खींच गई। तुम बात घुमा रहे हो, वो चिढ़ कर बोली।
अरे अरे मेरी अलजान, मैं बात घुमा रहा हूँ। आपको तो मालूम है हमारे कराची वाले कितने हसास हैं, उन्हें सर्दी लगी होगी, इसीलिए जल्दी जल्दी रजाइयों में घुस जाते हैं।
वो स्माइल पास करता बोला, ये तो कोई बात नहीं हुई, तुम्हारे जैसे भी होंगे यहाँ बहुत जिनके सर पर खवारी का भूत सवार होगा। उससे तंज किया और शॉल को अच्छी तरह अपने घेर लपेटा। मौसम के सर्दपन से वो आहिस्ता से उसकी समेत खिसकी।
हम्म अलसिम्मी जी, ये गलती मत करें, आपका अलारी the one and only है।
वो सर नफ़ी में हिलाता बोला और अपना बाजू उससे घेर डालते उससे अपने शाने से लगा दिया। गाड़ी की छत जा कहाँ गई? मुझे अब सर्दी लग रही है। वो उसके हाथ को अपने हाथों में लेकर उसके सीने में ठंडक पहुंचा गई।
मैं चाहता हूँ आपको और सर्दी लगे और आप मेरे शाने के बजाय सीने से लग जाएं।
वो सरगोशी में बोलता उसके हाथ एक हाथ से सहलाने लगा और सिम्मी ने मुस्कुराते गाड़ी की छत को देखा जो वापस आ गई थी। आरिफ ने लो टेम्परेचर पर हीटर चलाया जिस पर वो वापस खिसक गई पीछे।
क्या सत्यानाश हो गया मेरे से, लड़की खुद दूर भगा दी।
वो दिल महसूस कर सोचता रह गया, कितना हसीन मंजर था जब वो उसके शाने से लगी बैठी थी और वो एक हाथ से उसके हाथ सहला रहा था।
एक तो ये खुद अपनी बीवी के पास पहुंचकर सुकून से रह रहा होगा, हमें ही इंतज़ार की सूली पर लटकाया हुआ है।
उसका गुस्सा अब आलम पर उतर रहा था जो आ ही नहीं रहा था कि उसकी कश्ती किनारे लगे और वो भी अपने जूसों को गोद में ले सके।
अलसिम्मी जी,
वो उसे खिड़की पर सर टिकाए बाहर के मंजर में मुँह देखकर बेचैन होता पहलू बदल कर बोला, हम्म।
यार मुझसे बातें करें, मैं चने बेचने आया हूँ क्या?
वो चिढ़ कर बोला कि उसका जवाब सुनकर सिम्मी का कहकहा गाड़ी की फिजा में गूंजा। वो उसे चिढ़ाने के लिए आंखें मीच कर बोली और उसकी उस अदा पर तो जैसे वो जी जान से लुट गया। मैं क्या कर सकती हूँ आरी, जब बाहर के मंजर इस कदर हसीन है।
जैसा बेहतर लगे वैसा करें, हमें तो वैसे भी मार ही डाला है इन अदाओं से।
वह हथियार डालता हुआ घुटने टेक गया और गाड़ी रेस्टोरेंट की तरफ मोड़ दी। सिमी ने नासमझी से देखा और उसके लबों पर तबस्सुम देखकर वह सटपटा गई। आरिफ ने हाथ बढ़ाकर म्यूजिक ऑन किया जिससे फिजा में खनक सी आवाज़ फैल गई और खामोशी को तोड़ती गुलूकार की आवाज़ मायने खेज़ एहसासात जगाने लगी कि खिड़की के बाहर देखती सिमी अल्फाज के हेर फेर में उलझ कर रह गई। सब बोला, वो उसे तिरछी नज़रों से देखती बड़बड़ाई।
मैं सपोला नहीं सांप हूँ, आप हसार में तो आए, खुद मालूम पड़ जाएगा इस सांप की गिरफ्त से।
उसकी गाल को उंगलियों से छूकर वो बोला। सिमी सुर्ख सी लाजवाब हो गई और झटके से उसके हाथ को पीछे कर दे रुख मोड़ गई। पर उससे गानों का गला कैसे घोंटे, वो लब भींचे बैठी थी। उससे कहाँ ऐसे गाने सुनने की आदत थी। वह यहाँ फिजा में बिखरे हुए अल्फाज से उससे घबराहट सी हो रही थी। ਵੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਹੋ ਗਈ ਆਂ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਰੋਲ ਨਾ ਦੇਵੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਤੋਂ ਹੰਝੂ ਚੋਣ ਨਾ ਦੇਵੀਂ, ਜਿਵੇਂ ਕਵੇਂਗਾ ਉਵੇਂ ਰਹਿ ਲਾਂਗੀ, ਹੱਸ ਹੱਸ ਕੇ ਸਭ ਕੁਝ ਸਹਿ ਲਾਂਗੀ। ਮਾਹੀਆ ਤੂੰ ਵਾਅਦਾ ਕਰ ਕਦੀ ਦੂਰ ਨਾ ਜਾਵੇਂਗਾ, ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਲਿਖਿਆਂ ਚੋਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਨਾ ਲਾਵੇਂਗਾ। ਮੇਰੀ ਸੁਬਹ ਵੀ ਤੂੰ ਏਂ ਤੇ ਤੂੰ ਹੀ ਸ਼ਾਮ ਏਂ, ਇਸ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਇੱਕ ਹੀ ਨਾਮ ਉਹ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਏ। ਕਠਪੁਤਲੀ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਜੀਵਨ ਮਰਜ਼ੀ ਕੱਟ ਲਵਾਂ, ਤੇਰੇ ਲਈ ਲੜ ਜਾਂ ਰੱਬ ਨਾਲ ਅਜ਼ਮਾ ਕੇ ਵੇਖ ਲਵੀਂ। ਤੂੰ ਹੱਸਦਾ ਏਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਹੱਸਦਾ, ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਮੇਰਾ ਖੁਦਾ ਵਸਦਾ। ਮਾਹੀਆ ਤੂੰ ਵਾਅਦਾ ਕਰ ਕਦੀ ਦੂਰ ਨਾ ਜਾਵੇਂਗਾ, ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਲੱਖੀਆਂ ਚੋਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਨਾ ਲਾਵੇਂਗਾ। ਤੇਰੇ ਲਈ ਜੱਗ ਛੱਡਿਆ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡ ਨਾ ਦੇਵੀਂ, ਤੇ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਬਾਗਾਂ ਵਿੱਚ ਨਾ ਕਰ ਦੁਆ ਦੇਵੀਂ। ਕੁੰਡੀਆਂ ਤੇ ਨਚਾ ਲਈ ਤੂੰ ਨਾਸੀ ਕਰੂੰ ਸੋਹਣੇ, ਤਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਹੱਸ ਹੱਸ ਕੇ ਜੀ ਜੀ ਕਰੂੰ ਸੋਹਣੇ। ਮੇਰੇ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਨੈਣ ਚਾ ਸਜਣਾ, ਤੂੰ ਮੰਜ਼ਿਲ ਤੂੰ ਹੀ ਰਾਹ ਸਜਣਾ। ਮਾਹੀਆ ਤੂੰ ਵਾਅਦਾ ਕਰ ਕਦੀ ਦੂਰ ਨਾ ਜਾਵੇਂਗਾ, ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਲੇਖੀਆਂ ਚੋਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਨਾ ਲਾਵੇਂਗਾ। ਵੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਹੋ ਗਈ ਆਂ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਰੋਲ ਨਾ ਦੇਵੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਮੇਰੀ ਅੱਖੀਆਂ ਤੋਂ ਹੰਝੂ ਚੋਣ ਨਾ ਦੇਵੀਂ। बस। उससे मज़ीद बर्दाश्त न हुआ तो हाथ बढ़ाकर म्यूज़िक सिस्टम ऑफ कर दिया। आरिफ ने चौंक कर उसके चेहरे की सुर्खी देखी।
ਐਵੇਂ ही बस अलजानम, अभी तो शुरुआत है।
उसके बाजू को जकड़ते उसने झटका दिया कि वो आग करती लहराती उसके साथ लगी। आरी खौफ से उसकी सिसकी निकल गई, पर वो बेपरवाह होकर उसकी कमर में बाजू डाले उसे साथ लगा गया।
अलारी की अलजानम, ऐसे दूर बैठकर साँसें ले रही हो मेरी। जब मालूम तो है सांस मुझे तब आती है जब आपकी साँसें करीब होती हैं।
उसने कहते झुककर उसके गाल से अपनी नाक सहलाई और गहरा सांस भरा। वो उसकी दुखती सांसों पर सिमट सी गई और गुस्से से उसे दूर धकेल कर खुद फासला कायम किए उससे हाथ छुपाकर अपनी धड़कन पे रखा। ज़ीरक निगाहों से देखते आरिफ ने जोरदार कहकहा लगाकर उसे सटपटा दिया कि वो बौखला कर अपने हाथ गोद में रखे बाहर देखने लगी, पर वो उसकी शर्मिंदगी से मीची आँखें देख चुका था।
तेरी धड़कनें क्या कहती हैं अलजानम, ज़रा पास आकर सुनाओ मुझे मन महरम। बेचैन किया है मुझे इन दीवारों ने, कुछ फासले मिटाओ, कुछ सुनो मेरी, क्या कहती हैं खामोशियाँ तुझसे।
बस कर दो आस्तीन के सांप बोले। वो भी मज़ीद कुछ कहता गुनगुनाता सिम्मी से सुन न सकी। तभी उसकी एक सुने बगैर चीख उठी, जिसके साथ ही गाड़ी झटके से फूलों बल्कि कुमकुमों से सजे रेस्टोरेंट की पार्किंग एरिया में रुकी।
आह, आस्तीन का सांप, मैं
उसने हैरत से सिम्मी के चेहरे को देखते कहा,
क्या ही खूब कहा है अलजानम, आस्तीनों में छुपाए रखना चाहती हैं मुझे। उफ, मैं सोचकर पागल हो जाऊंगा, इतना प्यार मुझसे।
वो उसकी तरफ रुख किए आंखें सुकेड़े पुरशोक नज़रों से देखता कह रहा था। सिम्मी का दिल किया उसके बाल नोच ले। कैसा इंसान था। उसने सोचा था कि आस्तीन का सांप कहते उसे बुरा लगेगा, पर ये तो अपना ही मकसद निकाल कर बैठ गया। क्या चाहती क्या वो मुझसे? वो बुन्ना कर बोली। नाक के नथने फूल से रही थी गुस्से से, और उस तरफ से समिया का ये रूप उसे मज़ीद दिलकश लग रहा था।
अब आपको क्या बताएं क्या चाहते हैं अलसिम्मी जी। एक्सपायरी डेट आने वाली है, इसलिए पत्थर को पिघलाना चाहता हूँ, पर शायद अपन की किस्मत में साले साहिब से एक्सपायर होना ही लिखा है।
वो बड़बड़ाया और सिम्मी के देखने पर उसे आंख मारता गाड़ी से निकला और आसपास ज़ीरक निगाहें घुमाई। जब दूर अपने आदमी खड़े अलर्ट नजर आए तो सर हिलाता दूसरी तरफ आया।
आइए अनारकली, एक्सपायर होने से पहले शहज़ादा सलीम आपकी खिदमत में हाजिर है, खुदारा तवज्जो फरमाएं।
उससे मोदब से गाड़ी का डोर ओपन किया। सिम्मी ने गहरा सांस भरते उसे देखा जो लॉन्ग कोट में खूबसूरत खूबरू लग रहा था और उसके सामने यूँ झुका उसे बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा था। वो उसके हाथ को इग्नोर करती शॉल संभाल कर बाहर आने के लिए हाथ आगे किया ही था कि आरिफ ने झटके से उचक कर उसे बाहर निकाला।
क्यों इतनी हफा हफा सी रहती हैं अलजानम?
वो दिलचस्पी से देखता उसे गाड़ी का डोर ओपन करने लगा था। सर, सर प्लीज़ बात सुने। ओए हैंडसम। आरिफ ने अभी कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि फांसी पर खड़े बौखलाए अपने आदमियों को देखा जहाँ से कुछ लड़कियों के टोले से उसे बुलाया जा रहा था। ये क्या है, तुम्हें मुखातिब कर रही हैं आरिफ? सिमी ने उलझ कर आरिफ के चेहरे को देखा जो सर्द नज़रों से अपने आदमियों को देख रहा था।
हम्म, हाँ वो।
सर प्लीज़, हमने यहाँ पहले बुकिंग करवाई थी, प्लीज़ हमें सेलिब्रेशन करने दें सर प्लीज़। आरिफ के कुछ कहने से पहले ही वहाँ से लड़की गला फाड़ कर बोलती उससे बौखला गई। ये क्या कह रही है? उससे पूछ कर लब भींचे।
कुछ नहीं, ऐसे ही मैं देखता हूँ, शायद बच्ची को मेरी मदद चाहिए।
कसे आकर उसे ज़बरदस्ती मुस्कुराते बताया और सामने खड़े अपने आदमी को इशारा दिया जो भागता हुआ उसके पीछ पास पहुंचा।
यहीं रुको, अपनी मैडम के पास, मैं देखता हूँ।
उसने उसे घूरते हुए कहा और सिम्मी के देखने पर मीठी मुस्कान पास करते गेट की समेत बढ़ गया। सब बोला, पता नहीं क्या क्या छुपा रहा है। उसकी मेसी मुस्कान को देखते हुए उसकी चौड़ी पुश्त देखती सामने खड़े कार्ड पर नजर डाले अब यहाँ वहाँ देख रही थी।
लगता है पार्ट टू में अकबर मुझे ही चुनवा देगा दीवारों में। इस लड़की पर तो कोई असर होने से रहा, कम अज़ कम बंदी को इशारा ही कर दे ताकि मुस्तकबिल नजर आए। अभी तो सब कुछ ब्लैक एंड वाइट है।
वो बेल्ट से गन निकालता हुआ हाथ में पकड़े कोट के अंदर हाथ किए दूसरा हाथ शेव पर फेरता उन लड़कियों के सामने आया जो उस ब्लैक लॉन्ग कोट शहर सी सुकड़ी आंखों वाले को मुंह होकर देख रही थी।
क्या मसला है?
वो अपने आदमी को घूरता तिरछी नज़रों से सिम्मी को देखने लगा जो उसे ही देख रही थी। वो एकदम मुस्कुरा दिया।
हाँ बस यहाँ से एक होटल में जाएंगे, कुछ रिलैक्स के बाद वहाँ से फिर फ़्लाइट है।
वो मोबाइल पर दूसरी तरफ दाद से बात कर कर ट्रैफिक में रुका हुआ था।
मैं कुछ काम से मरी जा रहा हूँ।
वो नूर के बालों पर हाथ फेरता बोला।
हाँ तुम जाओ, पर रिहाइश कहाँ करोगे?
वो विंडो से बाहर देखता कलाई में टाइम देखने लगा। काफ़ी लेट हो रहे थे, सोच कर वो लब भींच गया।
रिहाइश की फ़िक्र नहीं, शेर कह रहा है उसका वहाँ घर है, पर मैंने इनकार कर दिया है। सोच रहा हूँ फ़्लाइट ले लूँ, वहाँ मुस्तकबिल का भी सोचना है। अगर कल कला मैं ना रहा तो मेरे बच्चों के पास अपना तो घर हो, और वो एक ना हो, मैं चाहता हूँ उनके पास तीन तीन घर हो, ताकि ज़रूरत के वक्त वो एक को बेच दें तो दूसरा मौजूद हो।
नूर जो मुसलसल उसके तंग हसार में कसमसा रही थी, उसकी बात पर सुन सी उसका चेहरा तकती रह गई।
क्या बकवास कर रहे हो दाद? होश में तो हो या आकर तुम्हारे होश टिकाने लगाऊं?
यकायक बुरहान उसके बकवास पर गरज उठा। उसकी रगों में खून आग की तरह गर्दिश करता उससे जैसे जलाने लगा था। दाद! नूर की सिसकी निकली। दाद ने अपने हाथ उसके लबों पर रख दिया।
बकवास नहीं कर रहा भाई, हकीकत बता रहा हूँ। हमारी ज़िंदगी का भरोसा मत किया करें। हमारा सिर्फ एक ही वजूद है और वो मुल्क का है, बाकी किसी का नहीं। और जो वतन के होते हैं वो किसी के नहीं होते, सवाए पाक ज़ात और मट्टी के। मेरे हज़ारों रूप हैं, कब कौन से रूप में आपके सामने आऊँगा और आप सब पहचानने से इनकारी हो जाएं, क्योंकि रिश्तों में इत्माद होता है जो रूह का दर्जा रखता है, वही मुझे मयस्सर नहीं रिश्तों से।
वो मुस्कुरा कर नूरुलैन की पीठ सहलाता बोल रहा था और बुरहान का दिल किया अभी एक मुक्का मोबाइल से मारकर उसका दिमाग ठिकाने लगा दे।
कुछ नहीं होगा तुम्हें, आगे ज़रा सी बकवास मत करना। तुम्हारा भाई अभी ज़िंदा है, मरा नहीं मैं।
वो गुर्राया।
मैं आ रहा हूँ वापस, और तुम कहीं नहीं जाओगे कराची से। ये मेरा आखिरी फ़ैसला है, यहीं रहो, मैं पहुँच रहा हूँ पहली फ़्लाइट से।
वो आपे से बाहर होता भड़क कर बोल रहा था। उसे ऐसे लगा जैसे अभी उसके हाथों से उसका भाई निकल जाएगा। फिर ही आंखें फैलाए बेयकीनी से अपने बाप को देखती बैग खोलने लगी।
मजाक कर रहा था भाई।
दफातन वो कहका लगा उठा और नूर को सीने पर लेटाता सीधा लेटा, दूसरे हाथ में मोबाइल पकड़ा। दोनों तरफ खामोशी छा गई। नूर उसके चेहरे को देखने लगी तो बुरहान मोबाइल को।
जूते खाओगे तुम, लातों के लायक हो, जूते पड़ने चाहिए तुम्हें।
चंद लम्हे तवक्कुफ़ के बाद बुरहान बुरना कर बोला गुस्से से, जबकि नूर की आंखों से आंसू रवानी से बह रहे थे कि कितना जालिम है ये इंसान, उसे उस पर रहम क्यों नहीं आता।
मजाक अपनी जगह दाऊद, ऐसी बकवास दोबारा मुझसे मत करना, वरना तुम नहीं मैं खुद तुम्हारा कुछ कर दूंगा। अगर मारना है अपने भाई को तो सीधी तरह मार दो, ऐसी अज़ीयतें क्यों देते हो? जानते भी हो कि अब कुछ नहीं तुम लोगों के अलावा मेरे पास, फिर भी।
बुरहान इंतहाई दुख से बोला।
माजरत भाई, इस सब के लिए मैं शर्मिंदा नहीं हूँ।
कहका लगा कर कहते दाद ने मोबाइल ही ऑफ कर दिया। दूसरी तरफ बुरहान हेलो हेलो कहता उसके कहके को सुनकर मुस्कुरा दिया।
क्या हुआ मेरी बोनी को? अरे अरे, मेरी नन्ही बोनी रो रही है।
मोबाइल फेंकते दाद ने उसे सीने में भींच कर थपथपाया, जिसकी हिचकियाँ बन गई थी। वो भी कुछ।
देर हुए खाना खाए लेटे थे कि एक ज़रूरत के लिए दाद को बुरहान को कॉल करनी पड़ी। वो भागकर बाहर से मोबाइल ले आया और यहाँ नूर को वापस सीने से लगाकर उससे राब्ता किया कि उसकी ऐसी बातें सुनकर वह हसास तबीयत की मालिक फूट फूट कर रोने लगी थी, जबकि उसकी शर्ट में उसका खूबसूरत सरापा दिलकशी की इंतहा को छू रहा था और सितम खुद पर कि उसकी बाहों में आ समाती थी। उसके होश व हवास फेंका कर, छोड़ो मुझे, नहीं रहना तुम जैसे गद्दार शख्स के साथ। उससे गंदे बाल नोचती वो आपस से बाहर होती भीगी आवाज़ से हो रही। दाद उसकी मासूमियत पर हंस पड़ा।
सुनो रात की हवाओ, कोई सांस फिर से छेड़ो, मेरी महबूबा बोनी की उदासी कहीं रायगा ना जाए।
वो लबों से उसके कान के लो को छूते बोला, तुम छेड़ो मैं तुम्हारा मुंह नोच लूँगी। वो खूंखार उसका मुंह नोचने के लिए मचली ही थी जब दाद ने उसकी कलाइयाँ जकड़ कर पीछे कमर पे बांध दी और जोर से हंसा।
एक तो इतनी सी हो जैसे बीवी नहीं बच्ची गोद ली है, ऊपर से गजब खुदा का, मोम सी हो जैसे हाथ लगाने से पिघल जाओगी।
उसके गालों को छूने की कोशिश में उस पर झुकता बोला, जबकि नूर पीछे को अपनी गर्दन किए उसकी हर कोशिश को नाकाम कर गई थी। वो ये सालिम देखता लब दबा गया। ये मुझे गालियाँ देना बंद करो, मैं तुम्हारी तरह बेशर्म नहीं कि पिघल जाऊँ। मैं आज सच में तुम्हें कत्ल कर दूंगी। वो अपनी कलाइयाँ छुड़वाने की कोशिश में निढाल सी हो रही थी।
अस्तगफिरुल्लाह, तुम्हें गालियाँ कौन दे रहा है मेरी बोनी? तुम तो मेरी जान हो, दुश्मन जान हो। अच्छा ना, अब लड़ना बंद करो, मैं अपनी बोनी को शेर सुनाता हूँ। कसम से जब बात नहीं होती थी तो यही शेर पढ़कर आहें भरते वक्त गुजारा करता था। अब तो मैं आधा शायर हूँ, यकीन कर लो, ये अलग बात है, शायरी अपनी नहीं।
वो उठकर बैठा, उसे अपने हसार में लेकर बैठा और उसके मचलने फड़फड़ाने को असर लिए बगैर ब्लैंकेट अपने गिर लपेट लिया, जबकि वो उसकी बाहों के हसार में अंदर सीने से लगी बैठी थी।
उदास चेहरा, महवर आंखें, जुल्फ गज़ल की लाम जैसी है, एक लड़की मीठी धुन सी, वो सूफियाना कलाम जैसी।
वो उसके बालों को छू कर बोला। नूर अपनी मुक्का उसके सीने पे मार कर चेहरा उसमें छुपा गई।
अच्छा सुनो जालिम हसीना, तुम्हारे बिना ये धड़कना ही नहीं चाहत, यकीन मानो कुछ पागल सा है दिल मेरा। दमे गुफ्तार और तेरे होंठ से रसती हुई बात, जैसे याकूत की सिलचेर के झरना फूटे।
उसका चेहरा उंगलियों के पोरों पर उठाकर अंगूठा उसके नीचे लब पर घुमाया।
बोनी।
उसे खामोश देखते दाद ने झुककर उसके लबों को छूकर भारी लहजे में पुकारा और वो सांस रोककर मुट्ठी ब्लैंकेट झगड़े उसके सीने में सिमट कर छुपने लगी।
डर लगता है अब। भीगी भारी आवाज़ में सिसकी भर कर बोली, मुझे छोड़कर मत जाइएगा दाद, मैं नहीं जी पाऊँगी आपके बगैर। मैं दुनिया की सबसे बेवकूफ़ लड़की हूँ, मान लेती हूँ। अगर आपने अकेला किया तो ये बेवकूफ़ लड़की बदगुमानियाँ पाल लेगी और किसी के समझाने से नहीं समझेगी। उसकी बातें दाद के दिल को लगी कि उसे हसार तंग करते उसे खुद में भेज कर गहरा सांस फिजा में भरा।
मैं कहीं नहीं जा रहा जाना।
इसके अलावा कोई दिलासा नहीं दे सका, क्योंकि जानता था इंसान कोई हैसियत मुकाम नहीं रखता जिस पर मान भरोसा एतमाद रखा जाए। इन सब एहसासात के लिए तो एक ही वाहिद ज़ात है जिससे सब मांगते हैं, वो पाक प्यारी ज़ात जो सबका मालिक रहमान रहीम है।
अब रोना बंद करो, आओ तुम्हें ऐसी शायरियाँ सुनाता हूँ कि तुम्हारे कानों से धुएं निकल जाएगा।
उसकी बात पर नूर ने घूर कर भीगी आंखों से उसे देखा। वो बेखुद सा हो गया उसके चेहरे की भीगे सुर्ख नकूश देखकर।
भाड़ में भेजो सब कुछ, मैं खुद शेर बन जाता हूँ तो महसूस करो।
उसके भीगे भीगे रोए नकूश ने जो उस पर जुल्म ढाया कि वो बेगुस्सा होकर उससे खुद में दबोच गया। और नूर उस पर क्या अपने सितम याद करती, उसकी गर्दन में हराशें देखकर पशेमान होती, उसकी गर्दन में बाहें डालकर वहाँ अपने लब रख कर उसे शौक कर गई। कोई झूठा वादा ही कर दे मुझसे दाद, जब से मुझसे मिले हैं सिर्फ तंग ही किया है।
मैं नहीं कर सकता मेरी बेवकूफ़ बोनी, तुम इन झूठे वादों को पक्का समझ लोगी। चलो छोड़ो, आओ ना इकरार करें। देखो कितना हसीन मौसम है और तुम मेरे हसार में कैद हो। इन लम्हात के लिए तो सालों तड़पाया है, अब मिले हैं तो उन्हें महसूस करें, इनमें जी लें।
वो उसके कंधे पर लब रखता बोला और ब्लैंकेट को अच्छे से उसके गिर लपेटा। आपको एहसास है मेरा?
एहसास है ना, एहसास ही तो कर रहा हूँ कि तुम इस वक्त कितनी करीब हो और तुम्हें मालूम है मेरी शर्ट में कितनी वो लगती हो।
वो बेबाकी शरारत से बोला। नम आंखों से नूर ने सर उठाकर उसे देखा। वो क्या?
वही।
दाद ने आंखों से दूर का इशारा दिया। नूर और उलझ गई। वही क्या? नूर ने भी दूर का इशारा देते पूछा।
छोड़ो, तुम नहीं समझोगी, अगर समझ भी गई तो फोत हो जाओगी।
मुस्कुराहट दबाते उसने कहा और सीधा लेट गया, जबकि नूर उसके सीने पर बाजू रखकर वहाँ अपनी ठोड़ी टिका दी और उसकी आंखों में देखा। नहीं, मैं समझ जाऊंगी और फोत भी नहीं होंगी। मुझे बताओ कि मैं क्या लगती हूँ तुम्हारी शर्ट में। उसकी बात सुनते दाद ने गहरा सांस भरा और लब दांतों में दबाकर उसकी कमर के गिर्द हसार तंग कर दिया।
कान करीब लाओ।
उसके इशारे पर नूर ने पहले आंखें फैलाई और फिर लब भींच कर कुछ सोचते खिसक कर उसके चेहरे के करीब आती कान उसके लबों के पास गया। दाद बामुश्किल अपना कहका दबाए बैठा था और जानबूझकर उसके कान में बेबाक बात कह दी कि नूर का शर्म से चेहरा सुर्ख अंगारा हो गया।
दाद, तुम बेहुदा इंसान। उसकी बात सुनते ही वो चीखी गुस्से से।
कहा था रहने दो, तुम बर्दाश्त नहीं कर सकती, पर तुम बेवकूफ़ बोनी, कौन समझाए कि शोहर से जिद नहीं।
उसका अभी जुमला मुकम्मल नहीं हुआ था कि उसका घूमता मुक्का सीधा उसके गाल पर पड़ा। दाद की आंखें फैल गई।
बोनी,
उसकी सदमे से आवाज़ गूंजी, पर नूरुलैन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा। वो तो अभी तक कानों की लो तक सुर्ख थी और खा जाने वाली नसों से उसे देखती मारने की हद तक आ गई। बेशक बेवकूफ़ हूँ, कुछ भी हूँ और दुनिया से कुछ सीखा ना सीखा हो, इतना जान गई हूँ तुम एक घटिया बेहुदा फजूल किस्म के शख्स हो। तुम्हें लड़कियों से बात करने की तमीज़ नहीं, कमीने हो, एक नंबर के बड़े कमीने हो। वो नीची आवाज़ से गुर्राई।
ये हुई ना बात, अब भाई भी समझ जाएंगे। मैं बस ज़रूरत से ज़्यादा मासूम हूँ और मेरी बीवी ज़रूरत से ज़्यादा बेवकूफ़। हमारी कहानी यही है।
वो कहकर लगाता बोला, नहीं, एक और कहानी भी है जिसमें तुम ज़रूरत से ज़्यादा बेहिस और वहशी तबीयत रखते हो और उसमें मैं ज़रूरत से ज़्यादा बेबस हूँ। उसके चेहरे को देखती उसमें दाऊद अलिफ को ढूंढने की कोशिश करती हुई और एक गहरा सांस भर गई।
सच बताऊं तो तुम इस लम्हे बड़ी वो लग रही हो।
वो उसे तंग करने के लिए फिर से बोला, जिस पर नूर चीखती तकिया उठाने के लिए मचली, पर दाद की पकड़ में वो हिल भी न सकी। बेबसी से उसे देखती रोने की तैयारी पकड़ने लगी, जिस पर दाद को टूट कर प्यार आया और उस मासूम से भरी गोद में समेट कर उसके कान में सरगोशी से खोया हुआ।
तुम कुछ भी लगो पर तुम दाद की बोनी ही रहोगी, क्यूट सी, मासूम, ना समझ सी।
वो शर्मा कर सर हिला गई, जिस पर दाद कहकहा लगा उठा।
बोनी को छोड़कर बाकी सब बात झूठ है।
उसने आंख दबाई और नूर का दिल किया अपने बाल नोच ले। दाद! वो बेबसी से हो रही।
तुम्हारा चीखना भी बोनी एक साज है।
एक सरगोशी करते उसके सुर्ख भीगे लबों पर उंगली रख दी। कोई करके बात ज़माने की, कोई छेड़ के किस्सा माजी का, एक राज तुम्हें बतलाना है, एक इन बात अनोखी कहनी है। कोई कह के बात मज़ाकन ही, तेरी हंसी को कैद में रखना है, तेरे चेहरे के खदो खाल भी कुछ महसूस से करते रहना है, तेरे कानों में फिर चुपके से कोई सरगोशी सी करनी है, ज़रा छू कर तेरी पायल को कोई साज़े इश्कम छेड़ना है। इस हिजर को वसल करके फिर कुछ लम्हे समेट के रखने हैं, कुछ देर को बैठ के फुर्सत से अब एक मोहब्बत करनी है, तुमसे मोहब्बत करनी है।